हलो अवरीबडी मैं हूँ शिल्पापुंडी अमेरिका के लुइबल सिटी से और अमेरिका की बात करें तो यहाँ पर हालाद बिल्कुल भी ठीक नहीं है 26,000 से जादा केसे और पिछल तीन-चार हफ्तों में यहाँ आकड़ा देखने को मिला है और रोज हजारों की संख्या में यहाँ पर न्यू केसे सामने आ रहे हैं हम शरुवात में जब यहाँ पर केसेज मिले थे तो हम सोच रहे थे कि अरे अमेरिका में तो ना कुछ होगा लेकिन अब जो यहाँ पर रहां रहा है वो सचमें डर्याने वाले हैं हाला कि जिस स्टेट में हम रहते हैं कैंटिकी में वहां पर करीब 90 केसेज मिले हैं लेकिन शुरवात में जब यहां पर केसेज मिले थे उसी समय से यहां पर जो लोग हैं उन्होंने अपने आपको आईसोलेट करना शुरू कर दिया था और एमर्जनसी की कंडिशन में ही आपर बने हुए हैं लेकिन जो चीज यहां पर जो सबसे ज़्यादा डरा रही है वह यह है कि अमेरिका आप देखिए सुपर पावर है मेडिकली इतना ज्यादा एड़्वांस कंट्री है पॉपलेशन के माइनने में यहां पर कम पॉपलेशन हैं इंडियर के कम पैरेजन अब यहां पर जो हालात हैं वो डरा रहे हैं और एक तरह से तीन हफ़ते में जो अमेरिकी सर्कार है पूरी कोशश कर रेही है निपटने की. लेकिन एक तरिके से सारी कोशश यह नाकाम हो रहे हैं क्युक्य बड़ी संख्या में केसे सामने आ रहे हैं. भगवान ना करे अगर इस तरह के हालात हिंदुस्तान में बंगते हैं तो कैसे निपटा जाएगा क्योंकि जिस तरह से मेरी बात हो रही है अपने रिलेटव से फ्रेंड से मैं सोशल मीडिया पर देख रही हूँ किसी ने लिखा था कोरोना वायरस ब्रेक हॉलीडे इस तरह के फोटोज वहाँ पर लगाये जा रही हैं तो यानि कि अभी भी बहुत लोग लाइटली ले रहे हैं वहाँ पर गौमूत्र पार्टी औरगनाईज हो रही हैं वहाँ पर कह रहे हैं कि अल्ला के भरोस से हैं हमें तो अल्ला बचा लेगा प्रोटेस्ट अभी भी चल रहे हैं नमाजे अभी भी चल रही हैं वहाँ पर यग्य हो रहे हैं कोरोना से ने पटने के लिए तो आप मुझे लगता है कि वहाँ पर लोग गंभीरता को बिल्कुल नहीं समझ रहे हैं कि कितनी बड़ी मुसीबत उन और के करीब आबादी है वहाँ पर और साडगे 12,000 से जादा केसद और रोज वहां पर बड़ी संक्या में वहाँ पर केसें मिल रहे हैं पूरी कोशिष यहां पर अमेरिकसर euhец सरकार लगा सब्सक्राइब यह देता है कि यह भागाने काउ हंगे दिखा को को अभी मौका मिला कि कितने आप राश्ट भक्त हैं आप अपने देश को बचा सकते हैं प्लीज प्लीज जो हालात यहाँ पर बने हैं बड़ी जो कंट्रीज हैं चाइना आप देख लीजे इटली देख लीजे USA आप देख लीजे हालात समझे आपको मौका मिलाए प्लीज आपको बस करना है कि आप घरों में रहिए ताकि आप इस बिमारी से बच सकें और जो चेन एक फैली है इंपेक्शन की जो एक सो दो दो से चार लगातार बन रही है उस चेन को आपको ब्रेक करना है आप गंभीरता को समझे